Good morning students. In this lecture we are going to discuss exercise 2.4 question number second. Exercise 2.4 का हम क्वेश्चन नंबर सेकंड को डिस्कस करेंगे। इसमें क्वेश्चन है use the factor theorem to determine whether g x is a factor of p x in each of the following case. हमें एक पॉलिनोमियल दिया गया है पी एक्स और एक मतलब फैक्टर दिया गया है जी एक्स। हमें फाइंड करना है क्या एक्स प्लस वन जो भी हमें जी एक्स में दिया है क्या वह इस पॉलिनोमियल का फैक्टर है या नहीं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, बाय द फैक्टर थ्योरम जाएंगे। बाय द फैक्टर थ्योरम जाके हम इसका x की वैल्यू यहाँ से फाइंड करके इसमें पुट करेंगे और यदि ज़ीरो आ जाता है इसकी वैल्यू x की पुट करने पर तो यह इसका पॉलिनो मतलब फैक्टर है, और यदि ज़ीरो नहीं आता है तो फैक्टर नहीं है इसका। तो इसके लिए क्या करेंगे, the zero of x plus one is x plus one is equal to zero करके x की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, माइनस वन आ जाएगी। फिर हम यहाँ पर करेंगे लेट, हम मानेंगे कि हमें पी एक्स जो दिया गया है two x cube plus x square minus two x minus one और g x is equal to x plus one. तो फिर देन अब हम एक्स की वैल्यू पुट करेंगे, put the value of x in p x. Okay, अब हम पी एक्स में पुट करेंगे तो क्या आएगी, माइनस वन, अब two minus one whole cube plus minus one whole square minus two minus one minus one, two minus one आ जाएगा क्योंकि माइनस वन के ऊपर क्यू है, तीन की घा तीन की पावर है, तो वह कैसा आ जाएगा माइनस वन प्लस यहाँ पर माइनस वन के ऊपर स्क्वायर है तो क्या आ जाएगा प्लस वन माइनस और माइनस माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पर इंटू होगा टू का माइनस वन में तो प्लस हो जाएगा और टू इन टू वन ज़ा टू माइनस वन। अब इनको ऐड कर लेंगे तो यहाँ पर minus two plus one plus two minus one, minus two और प्लस वन कैंसिल हो जाएंगे, plus one minus one cancel हो जाएंगे, तो यह आ गया क्या ज़ीरो। तो फिर हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं, so by the so by the factor theorem, so by the factor theorem g x is a factor of p x, ये इसका आंसर हो जाएगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, इसी का जो सेकंड पार्ट है वह है। Students this is second question of question number second. तो हमें इस पर पॉलिनोमियल दिया गया है और जी एक्स जो कि फैक्टर है कि नहीं, यह हमें फाइंड करना है कि एक्स प्लस टू इस पॉलिनोमियल का फैक्टर है या नहीं। तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे, पहले the zero of x plus two is, तो x प्लस टू को हम जीरो के इक्विवेलेंट करके हम x की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, जो कि क्या आएगी माइनस टू। अब हम इस माइनस टू को किसमें पुट करेंगे, पी एक्स में। तो हम यहाँ पर लिखेंगे let P x is equal to, P x हमारे लिए क्या दिया गया है, x cube plus three x square plus three x plus one, यह हमारे लिए दिया गया है। अब हम यहाँ पर पुट करेंगे तो put the value of x in P x, P x में पुट वैल्यू कर देंगे, जो कि कैसे करेंगे, पी एक्स हमारे लिए क्या दिया गया है और माइनस टू है एक्स की वैल्यू, माइनस टू है ना, तो पुट करेंगे वैल्यू, तो p minus two is equal to, अब यहाँ पर देखिए माइनस टू को पुट करेंगे तो माइनस टू का whole cube plus three minus two का whole square plus three minus two plus one. अब हम माइनस टू का होल क्यूब करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर रफ में minus two into minus two into minus two, ये हम क्या कर रहे हैं, क्यू कर रहे हैं। तो minus two minus two minus minus का इंटू होगा तो प्लस हो जाएगा और टू का इंटू टू में होगा तो फोर आ जाएगा इंटू माइनस टू। तो अब टू का फोर का इंटू टू में करेंगे तो क्या आ जाएगा एट और माइनस रहेगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस एट। ओके, यहाँ आ गया माइनस एट प्लस थ्री, यहाँ आ जाएगा फोर प्लस यहाँ पर थ्री टू ज़ा माइनस सिक्स आ जाएगा प्लस वन। अब हम इनका ब्रैकेट ओपन करके लिख देंगे माइनस एट थ्री फोर ज़ा प्लस ट्वेल्व या plus minus minus six plus one. अब इनको ऐड कर देंगे सिक्स और एट कितना हो जाएगा माइनस फोर्टीन और ट्वेल्व और एक ट्वेल्व और वन कितना हो जाएगा प्लस थर्टीन, तो क्या आ जाएगा अपना रिमाइंडर माइनस वन। तो हम लिख सकते हैं कि remainder is not zero, so by the factor theorem gx is not a factor of px। ये आपका सेकंड क्वेश्चन है और सिमिलरली इसका थर्ड क्वेश्चन भी है, तो थर्ड क्वेश्चन आपको होमवर्क में करना है। इसका थर्ड क्वेश्चन जो है इसका आपको होमवर्क में करना है। थैंक्स। और यदि आपको कोई डाउट होता है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप उस कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर आप हमारी व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें इससे पूछ सकते हैं। और आपको इसके प्रॉपर नोट्स प्रिपेयर करते जाना है और आपको ग्रुप में सेंड करके चेक कराना है। थैंक्स।